ऐसे भूल सकता हूं जब साथ साल का था किसान अंदोलन चल रहा था चारों तरफ किसान अंदोलन की पूरी हला था और बारिश गर्मी सर्दी सब में एकला किलोमेटर की यात्रा करी अपने पिता श्री डॉक्टर नहेंद्र फॉसदार के साथ और जहां जहां पे उप्चुन अंदोलन को राजनीतिक सपोर्ट चाहिए था तो राजस्थान से एक मात्र नेता जो की भीज़पी से गठवन्दन तोड़के और समर्थन किया उसका नाम है हनुमान बेनिवाल जी उनका समर्थन देना हमारी फिर जो हमारा समर्थन देगा हम उसका समर्थन देंगे मोधी जी से अपना गटबंदन तोड़ के है हमारे साथ ऐसे हमारे हनुमान बेनिवाल जी को मैं धन्यवाद करना चाहता हूं एक अच्छा नारा लगाएंगे हनुमान बेनिवाल जी है हनुमान बेनिवाल जी देखिए सांसद गांके नागौर के ERCP योजना चाहिए हमारे 13 जिलों को और उन 13 जिलों में नागौर आता नहीं है पर फिर भी हमारी अवाज उठाई OBC आरक्षन भरतपूर धौलपूर के जाटों को OBC आरक्षन जानसद कांके नागौर के आरक्षन किनको चाहिए भरतपूर धौलपूर को उनके साथ हमेशा अगनी वीर योजना जवानों के लिए कौन डटा हमेशा वही हमारे लिए जो बोल रहे हैं क्योंकि वह अपने हैं वह हमारा दर्श समझ सकते हैं इसमें भी उनका धन्यवाद क्योंकि पूरे राजस्तान में से कोई 24 सांसद कोई नहीं बोला हमारे भरतपूर का सांसद भी शोटूराम जी कहते थे कि बोले किसान मेरी दो बात मान ले भोलना सीख ले और दुश्मन को पहचान ले भीμε्रा और और जुड़ो और रहत लड़ और अगर नहीं लड़े में तो हमारा कोई पायदा नीजिडा नी जे जवान, जे किसान, किसान एक ताज जिन्दाबाद बाबा साव भीमराव अमबेटकर अमर रहें तैंक यू जब नन्ने कंठों से बाबा साव भीमराव अमबेटकर और सर्चोधरी छोटो राम जी की बातें निकलती है तो ऐसा लगता है कि राजस्तान आप जाग चुका है मैं अगले वक्ता की रुप में एक-एक मिनट के तीन उद्वधन हो रहे हैं और उसके बाद सम्मानिय नेता जी का उद्वधन होगा कोलाइट से रश्ट लोकतां द्रीपार्टी के परत्यासी पुरव विधायक रेवत राम जी पमार हमारे भीच मुझूद में चाहूंगा कि एक मिनट का संग्चिप्त उद्वधन आप हमारे भीच रखें उसके बाद सम्मानिय पुक्राज जी गरग और नाणी जी बेनिवाल का एक-एक मिनट का उद्वधन होगा और उसके बाद हमारे लाड़ ले नेता जी आपसे मुखाती बहुए